अस्सलाम वालेकुम all viewers, welcome back to my Subhanallah Rabiya kitchen. मैं हूँ राबिया और आज मैं आपके लिए फिर से एक अमेजिंग केक की रेसिपी लेकर आई हूँ। आज मैं आपके लिए elaichi फ्लेवर में शेयर करूँगी tea cake की रेसिपी, जिसको हम इस बार भगोने में बेक करेंगे। कोई भी आपसे पर्दा नहीं रहेगा। एलईडी कवर में आपको बेक करके दिखाऊंगी और माशाल्लाह कोई भी चीज़ स्किप नहीं होगी। आप देख सकेंगे कि बिना ओवन के हम कितना प्यारा केक को बेक कर सकते हैं। तो जो elaichi लवर है, जिनको elaichi बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत से जो चाय पीते हैं उसके बिना तो पीते नहीं है, तो एकदम बेस्ट रेसिपी मैं लेकर आई हूँ और बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इस केक का। तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो आपको पसंद आती है तो मुझे फीडबैक ज़रूर दें। तो चलिए एक यम्मी से elaichi cake की रेसिपी शुरू करते हैं। तो आज की इस वीडियो में इस केक को हम बेक करेंगे भगोने के अंदर। तो मैंने यहाँ पर एक भगोना लिया है जिसके अंदर मैंने डेढ़ कप के करीब नमक रख दिया है, स्टैंड रख दिया है। आप चाहे तो कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसको 10 मिनट के लिए प्रीहीट कर लेंगे या फिर तब तक जब तक हमारा बैटर तैयार नहीं हो जाता तो इसको हम कवर कर देंगे और इसको अच्छे से प्रीहीट कर लेंगे लो फ्लेम पर। तो बैटर बनाएंगे। बैटर बनाने के लिए आप एक ब्लेंडर जार ले लें और इसके अंदर डाल दें एक अंडा जो कि रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। इसके बाद डालेंगे वन थर्ड कप तेल, यानी कि ये four to five tablespoon के करीब है। Half cup plus three tablespoon डालेंगे चीनी पाउडर। घर की जो चीनी है मैंने उसको ग्राइंड किया है। और half cup plus four tablespoon डालेंगे दूध। दूध भी रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए, ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। वन टीस्पून डालेंगे हरी elaichi पाउडर। अगर आपके पास हरी elaichi पाउडर नहीं है तो जो साबुत हरी elaichi होती है आप उसके बीज निकाल कर उसको क्रश करके इसके अंदर डाल सकते हैं वन टीस्पून के करीब, तो भी आपका टेस्ट सेम आएगा। वन फोर टीस्पून डालेंगे नमक। और अब इसके अंदर डालेंगे कुछ ड्रॉप्स ग्रीन फूड कलर के, लेकिन ऑप्शनल अगर आपके पास है आप डालना चाहते हैं तो डालें, वरना स्किप कर दें। लेकिन इससे जो कलर है केक का वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत आएगा। और अब हम इसको कवर कर देंगे और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे एक मिनट तक। तो आप इसको हाई स्पीड पर एक मिनट तक अच्छे से ब्लेंड कर लें। तो मैंने इसको एक मिनट तक अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। और अब इसके बाद एक मिक्सिंग बाउल ले लेंगे, उसके ऊपर छन्नी रख देंगे और अब डालेंगे एक कप मैदा, वन टीस्पून डालेंगे baking powder, one four teaspoon डालेंगे बेकिंग सोडा और इन तीनों को हम अच्छे से छान लेंगे ताकि जो भी गुठलियाँ हैं वो अलग हो जाए। छानने के बाद इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हैंड विस्क की मदद से। मिक्स करने के बाद अब बारी आती है मिक्सचर को डालने की, तो हम दो या तीन हिस्सों में करके मिक्सचर डाल देंगे और इसको बहुत ही हल्के हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप ये एग मिक्सचर डालते रहें और इसको हल्के हाथों से अच्छे से मिक्स कर लें, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं सेम ऐसे प्रोसेस आप फॉलो कर लें।
आप देख सकते हैं जैसे हम एग मिक्सचर इसके अंदर डाल रहे हैं तो कलर कितना प्यारा आ रहा है हमारे केक बैटर के अंदर। तो बस अब जो ये बचा हुआ एग मिक्सचर है सारा अच्छे से डाल देंगे और फाइनली इसको अच्छे से, बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे हल्के हाथों से। तो एग मिक्सचर डालने के बाद मैंने बैटर को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसके अंदर मैं डालूंगी टू टेबल स्पून टूटी फ्रूटी जो मैंने ग्रीन कलर के लिए है, लेकिन ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डाल दें वरना स्किप कर लें और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लें। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और जो हमारा केक बैटर है वो तैयार हो गया है। तो अपना लोफ पैन लेंगे, तो मैंने वही सेम एट बाई थ्री इंच का लोफ पैन लिया है, ग्रीस करके रखा है और होममेड बटर पेपर रखा है जो कि मैं आपको बनाना सिखा चुकी हूँ, आप वीडियो देख सकते हैं। तो अब फाइनली अपने केक बैटर को हम लोफ पैन के अंदर डाल देंगे। बैटर डालने के बाद जो हमारा लोफ पैन होगा हम इसको अच्छे से टैप कर लेंगे ताकि जो भी बबल्स है वो निकल जाए। और टैप करने के बाद हम गैस की तरफ चलते हैं और जो हमारा पैन है उसका हम कवर हटाएंगे। ये बहुत ही अच्छे से प्रीहीट हो गया है और लोफ पैन को हम स्टैंड के ऊपर रख देंगे, बहुत ही ध्यान से रखें आप। और इसको पैन को अच्छे से कवर कर देंगे और जो एलईडी का जो ये होल है हम इसको एल्यूमिनियम फॉइल से या कोई हार्ड पेपर से इसको बंद कर देंगे। अगर आपके पास कोई भी और कवर है तो वो ढक दें। तो बस अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से बेक कर लेंगे 40 से 45 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर। अगर ओवन में बेक करना है तो 30 से 35 मिनट के लिए बेक कर लें। ये मैंने जो कांच का ये जो एलईडी ली है वो इसलिए ली है ताकि आप इसको देख सकें ये कैसे बेक हो रहा है। तो तकरीबन 45 मिनट के बाद जो हमारा केक है वो अच्छे से बेक हुआ है नहीं तो हम चेक करेंगे, इसका कवर हटाएंगे। अच्छे से फूल चुका है ये तो लग रहा है। तो ये टूथपिक डालेंगे, ये देखिए बिल्कुल क्लीन है माशाल्लाह से, बहुत ही अच्छे से बेक हो गया, बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसको आराम से निकाल लेंगे और बहुत ही खूबसूरत केक लग रहा है, हमारा कलर कितना प्यारा आया है। और इस केक को हम अच्छे से ठंडा कर लेंगे, जैसे ही ठंडा हो जाएगा फिर हम इसकी साइड को लूज़ कर लेंगे। तो आप छुरी की मदद से ठंडा होने पर इसको लूज़ कर ले ताकि ईजिली निकल जाए। और अब इसके ऊपर प्लेट रख देंगे, इसको अच्छे से फ्लिप कर लेंगे, टैप भी कर दे ताकि निकल जाए। ये देखिए कितना प्यारा अच्छे से बेक हुआ है। जो बटर पेपर है हमारा होममेड बटर पेपर, इसको रिमूव कर देंगे और इसको हम फ्लिप कर लेंगे। जैसे मैं इसको टच कर रही हूँ तो मुझे फील हो रहा है माशाल्लाह से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है। और फाइनली हम अपने tea cake को कट कर लेंगे, या फिर आप जैसे कट करना चाहें ऐसे कट कर लें, छोटे बड़े मोटे पतले कैसे स्लाइस बना लें। और देखिए कि अंदर से कितना अच्छा बेक हुआ है, आप ये देख सकते हैं कितना माशाल्लाह मुझे तो बहुत ही अच्छा और सॉफ्ट रिज़ल्ट मिला है। आप भी जब ऐसे ही बनाएंगे तो आपको भी बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। तो कट करने के बाद हम एक स्लाइस को चेक करेंगे कि हम इसको इजीली पुश कर पाते नहीं। ये देखिए कितना इजीली पुश हो गया है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है। तो आप इस केक की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही प्यारी रेसिपी है इस केक की। elaichi, जो elaichi को पसंद करते हैं, एकदम बेस्ट रेसिपी है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ इंशाअल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।